नमस्कार दोस्तो जानी केसे में आपका स्वागत है हम रोजाना स्वास्त सम्मंदि जानकारी लेकर आते हैं हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले और साथ ही बेल आइकोन को जरूर दबाई जिससे की हमारे सबी वीडियो की नौटिफिकेशन मिले आपको सबसे पहल नमबर एक आपके घर में तुलसी का होना बेहत शूब माना जाया है लेकिन सुर्यास्त के बाद तुलसी के पोधे का स्पड़श नहीं करना चाहिए और ना ही उन्हें जल देना चाहिए इससे धन की देवी लश्मी नाराज हो जाती है और घर से समुरुद दूर हो जाती ह नमबर दो स्वास्त समंदित परिशाने भी होने लगती हैं नमबर तिन शॉष्त के अनुसार सुर्यास्त के बाद घर में जाडू पोछा करने से घर की खुशियों और गुड़ लख समाप्त हो जाता है सुर्यास्त के दोरान घर पर बैटे रहने या पढ़ने के बज़ाय खेलना चाहिए या कोई शारीरी गतिविती करने चाहिए इसलिए शाम का असर तहलने और खेलने को कहा जाता है नमबर चार सुरस्त के बाद कपड़े नहीं दोने चाहिए और ऐसा करने से घर में कलहव बनता है और घर के सरिस्यों के बीच लड़े जगड़े होने लगते है इसलिए कपड़े हमेशा दीन में ही धोने चाहिए नमबर पाद सुरस्त के बाद कभी भी अपने बालों को ना काटे और ना ही शेव करे कई लोग सुरस्त के बाद बाल कटा लेते हैं फिर शेव कर लेते हैं इसा करने से चीवन पर नकरात्मत असर होता है और धन हानी हो जाती है